Welcome back to my YouTube channel paper hacker. अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व जो कि आपका क्या पूछ रहा है, एंजाइम तथा हार्मोन में अंतर, ठीक है। तो ये अंतर बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है, अंतर इंपॉर्टेंट है, जितने भी आपके अंतर हैं सभी आपको डिफरेंस याद कर लेने हैं, ठीक है। जिस जिसके बीच में आपका डिफरेंशिएट पूछा गया है वो सभी अंतर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो अंतर होते हैं मोस्टली आपके इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो एंजाइम तथा हार्मोन में अंतर, ठीक है। तो एंजाइम क्या करता है, किसी भी रिएक्शन की रेट को क्या कर देता है, बढ़ा देता है, ठीक है। क्या कर देता है, रिएक्शन की रेट को प्रेरित कर देता है, ठीक है। बट जो आपके हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, ये रिएक्शन की रेट को प्रेरित नहीं करते हैं, ठीक है, प्रेरित नहीं करते, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आपने क्या करना है, पेज को दो बराबर भागों में बांट लेना है। अगर आपसे अंतर पूछा जाए तो एक तरफ लिखना है एंजाइम, दूसरी तरफ आपने क्या लिखना है, हार्मोन्स। तो एंजाइम में सबसे पहले आपने लिखना है कि ये प्रोटीन होते हैं, ठीक है। एंजाइम्स आपके क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था एंजाइम को, ठीक है, प्रोटीन को। तो वहाँ पर लिखा था कि आपके प्रोटीन क्या होते हैं, एंजाइम, लेकिन सभी एंजाइम आपके प्रोटीन नहीं होते हैं, ठीक है। प्रोटीन तो आपके क्या होते हैं, एंजाइम, लेकिन सभी आपके एंजाइम प्रोटीन नहीं होते हैं, ठीक है। तो क्या होते हैं भी, एंजाइम आपके प्रोटीन होते हैं। दूसरा अगर आप देखें हार्मोन, तो इसमें क्या लिखना है, ये प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन, अमीनो अम्ल, डेरिवेटिव या स्टेरॉयड होते हैं, ठीक है। ये प्रोटीन के डेरिवेटिव होंगे या अमीनो अम्ल या आपका क्या होगा, ग्लाइकोप्रोटीन, इनके आपके डेरिवेटिव मतलब इनसे ही उत्पन्न होंगे। किससे, ग्लाइकोप्रोटीन और अमीनो अम्ल, इनसे ही ये बने होंगे, ठीक है। डेरिवेटिव मतलब इनसे ही ये इनका उत्पन्न, इनसे ही ये उत्पन्न हुए होंगे, ठीक है। तो ये क्या होंगे आपके, ये प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन, अमीनो अम्ल, डेरिवेटिव या इनके स्टेरॉयड होते हैं, ठीक है। दूसरा आपने एंजाइम में लिखना है, एंजाइम जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित कर देते हैं, ठीक है। जो आपकी बायोकेमिकल रिएक्शंस होती हैं उनको क्या कर देते हैं, ये उत्प्रेरित कर देते हैं, ठीक है, यानी कि उनकी रेट को बढ़ा देते हैं, ठीक है। क्या कर देते हैं, रेट को बढ़ा देते हैं। लेकिन हार्मोन क्या करते हैं, ये अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित नहीं करते हैं, ठीक है। हार्मोन्स क्या करते हैं, रिएक्शंस को उत्प्रेरित नहीं करते हैं, लेकिन बल्कि जैव जैव अभिक्रियाओं को प्रारंभ करते हैं। इनका काम होता है केवल उनको स्टार्ट करना, ठीक है, प्रारंभ करना, ठीक है। किसका, आपका हार्मोन्स का, ठीक है। उनको उत्प्रेरित नहीं करते हैं, ये उनकी रेट को नहीं बढ़ाते हैं, ठीक है। थर्ड क्या लिखना आपको एंजाइम के बारे में, एंजाइम जैव अभिक्रियाओं में समाप्त नहीं होते हैं। जो एंजाइम आपने लिया है, मान लो आपका ए से क्या बन रहा है, बी बन रहा है, यहाँ पर आपने कोई एंजाइम लिया है, ठीक है। कब, जब आपकी जैव अभिक्रिया होगी तो उसमें एंजाइम आपका ज्यों का त्यों बाहर निकल जाएगा, ठीक है। एंजाइम आपका जैसा था वैसा ही आपका रहेगा, ठीक है, खर्च नहीं होगा कहने का मतलब, ठीक है। तो एंजाइम जैव अभिक्रियाओं में खर्च नहीं होते या समाप्त नहीं होते, ठीक है। तो जैसा हमने यूज किया था अभिक्रिया में हमें वैसा ही पुनः मिल जाएगा और हम दोबारा अगले अभिक्रिया के लिए इसका उपयोग कर लेंगे, ठीक है। हार्मोन्स की बात करें तो ये अभिक्रियाओं में समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। अगर हमने ए से बी बनाना है, भैया क्या बनाना है, ए से बी बनाना है, यहाँ पर आपका कोई भी हार्मोन है तो ये हार्मोन जो है ए से बी बनते बनते ये भी पूरी तरह से खर्च हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, खर्च हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरी अभिक्रिया के लिए हमें नया हार्मोन चाहिए होगा, ठीक है। फोर्थ पॉइंट आपने लिखना है एंजाइम में ये अभिक्रियाओं में भाग नहीं लेते हैं। कौन, एंजाइम जो है आपके अभिक्रियाओं में भाग नहीं लेते हैं। कह रहा है अभिक्रिया के अंत में परिवर्तित रहते हैं, सॉरी परिवर्तित नहीं होगा यहाँ पर, कैसा होगा, अपरिवर्तित, ठीक है। ये अभिक्रिया के अंत में कैसे रहते हैं, अपरिवर्तित रहते हैं, इनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। अभी हमने देखा था जैसे थे, मतलब खर्च नहीं हो रहा है तो कैसे रहेंगे, अपरिवर्तित रहेंगे, इनमें किसी तरह का परिवर्तन नहीं होगा। हार्मोन्स की बात करें तो ये अभिक्रियाओं में भाग लेते हैं। भैया हार्मोन्स क्या है, भैया अब अभिकारक से आपका उत्पाद बन रहा है तो ये अभिकारक के साथ साथ उत्पाद बनाने में सहायता करेगा, ठीक है। तो ये खर्च हो जाएगा। तो इसी तरह से ये क्या करते हैं, भाग लेते हैं, इनका रासायनिक संगठन परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। जैसा था अब वैसा नहीं रहेगा, उसमें क्या आ जाएगा, परिवर्तन आ जाएगा, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट आपने एंजाइम में लिखना है कि ये अत्यधिक अणुभार वाले होते हैं तथा उत्क्रमणीय परिवर्तन पैदा करते हैं। जो आपके एंजाइम्स होते हैं उनका अणुभार कैसा होता है, उच्च होता है, ठीक है। कैसा होगा, उच्च अणुभार वाले होते हैं और क्या करते हैं, उत्क्रमणीय परिवर्तन को, ठीक है। कौन से, उत्क्रमणीय परिवर्तन को, ठीक है, रिवर्सिबल रिएक्शन को ये क्या करते हैं, शो करते हैं, ठीक है। कुछ इस तरह की अभिक्रियाएं शो करते हैं। जो अभिक्रियाएं बैकवर्ड और फॉरवर्ड यानी कि दोनों दिशाओं में हो हो सके, ठीक है, अग्र दिशा और पश्चिम दिशा, ठीक है, वो आपकी उत्क्रमणीय अभिक्रियाएं कहलाती हैं, ठीक है। तो आपको हार्मोन्स में लिखना है फिफ्थ पॉइंट, ये कम अणुभार वाले होते हैं, ठीक है, इनका अणुभार कैसा होता है, कम होता है, और तथा अनुत्क्रमणीय परिवर्तन को पैदा करते हैं, ठीक है, किसको, अनुत्क्रमणीय को, ठीक है, यानी कि ये अभिक्रियाएं दोनों दिशाओं में आपकी नहीं चल सकती, ठीक है। अगर आपकी अग्र दिशा में चल रही तो पश्चिम दिशा दिशा में वो नहीं आ सकती, ठीक है। मान लो आपका ए से क्या बन गया, इधर आपका ए से बन गया बी, ठीक है, क्या बन गया बी, ठीक है, ए से बी, दोबारा आप बी से ए को नहीं बना सकते, मीन्स ये है कहने का। अगर आप बी से ए दोबारा बना सकते हो तो वो क्या हो जाएगा, उत्क्रमणीयता को शो करेगा, ठीक है, रिवर्सिबिलिटी को शो करेगा, लेकिन ये क्या कर रहा है, रिवर्सिबिलिटी को शो नहीं करता है, ठीक है, ठीक है, ठीक। तो इस तरह से आपके ये अंतर हो जाएंगे, ठीक है, किसमें, हार्मोन्स में और एंजाइम में, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बन रही है हमारे साथ, तब तक के लिए thanks for watching and share the video.